हेलो बच्चों, सभी को जय मां सरस्वती। तो आज हम आप सभी लोगों के लिए यानी बिहार बोर्ड का जो 3 फरवरी के फिजिक्स का एग्जाम होने वाला है उसी का पेपर लेकर आया हूं। ठीक है, एकदम हूबहू जो आज मैं पेपर आपको दिखाऊंगा उसी पैटर्न पर आपके एग्जाम में पूरे क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, ध्यान से मैं पूरा समझाऊंगा कि क्वेश्चन कैसे करने, किस तरीके से करने हैं। ठीक है, अच्छा शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बात बताना चाहता हूं। मैंने उन सभी बच्चों के लिए एक गिफ्ट का ऐलान किया जो बच्चे 95 प्लस बोर्ड में लेकर आने वाले हैं। उन सभी बच्चों को मैं 5G स्मार्टफोन और 1 ईयर का 3 जीबी वाला डेटा फ्री दूंगा ताकि आगे की तैयारी वो बढ़िया कर सके, हैं? और उनको एक सम्मान समारोह कराया जाएगा, उसी में बुलाया जाएगा। ठीक है, तो आप चाहे मेरे से एप्लीकेशन पे पढ़ते हो या फिर यूट्यूब से ही पढ़ते हो, आप सभी लोगों के लिए इसके लिए एक फॉर्म मैंने बनवाया है। उस फॉर्म का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और टेलीग्राम पे भी मैंने उस फॉर्म का लिंक डाला हूं। ठीक है, तो उस फॉर्म को जाकर अपना बाकायदे सब डिटेल डाल दीजिए, अपना नाम, पिता का नाम, है ना, सब कुछ चीजें आपको डालना पड़ेगा। साथ में उसमें रोल नंबर भी डालना है। तो अभी रोल नंबर तो नहीं होगा आपके पास, तो अभी मत डालना, लेकिन जब रोल नंबर आ जाएगा तो जरूर से जरूर डाल देना। ठीक है, तो रोल नंबर वगैरह सब फॉर्म में आप अच्छे से फिलअप कर दीजिएगा। ये आप सभी लोगों के लिए ना मेरे तरफ से गिफ्ट होने वाला। अच्छा सर, मेरा तो 90 प्लस आया तो क्या दोगे? अगर आपका 90 प्लस आएगा तो भी आपको उस सम्मान समारोह में बुलाया जाएगा। लेकिन हाँ, अगर आप मेरे से ऐप पे पढ़े होगे तो आपको क्या उस ऐप का जो फीस होगा वो रिटर्न कर दूंगा। नहीं पढ़े होंगे तो आपको मिठाई खिलाऊंगा। ठीक है, मिठाई तो सभी खिलाऊंगा, आप भी खाओगे उसी में। ठीक है, देखो भैया क्या है ना, हमारे पास करोड़ों की संपत्ति नहीं कि मैं आप लोगों को आर डी, बी एम डब्ल्यू या लाखों रुपये दे दूं। हाँ, जो मेरे पास है मैं ईमानदारी से आप सभी लोगों को दूंगा, क्योंकि आप लोगों को पता है, अगर आप मेरे से ऐप पे पढ़ते होंगे तो आपको पता है ईमानदारी से ऐप पे एक बेहतरीन पीडीएफ, बेहतरीन कंटेंट के साथ में पढ़ाया जाता है। ये नहीं कि हाथ से पीडीएफ लिख के दे दिया जाता है, ऐसा नहीं किया जाता है। ऐप पर आपको प्रिंटेड नोट्स दी जाती है, हर चीज आपको दिया जाता है, है ना, ताकि आप कम समय में बढ़िया से पढ़ सको। और पूरी क्लासेज ऐप पे लाई भी ली जाती है, यानी कि यूट्यूब पे पढ़ा के आपको ऐप पे देने लगे, ये भी काम नहीं करते आपको, है ना, तो उसमें भी खर्चे आते हैं थोड़ी मोड़ी। इसलिए जितना भी मेरे से हो पाएगा मैं आप सभी लोगों को करूंगा सहयोग, टॉपर्स का मनोबल को ऊंचा करूंगा। ठीक है, तो इसके लिए आप सभी लोग फॉर्म को जरूर भर लेना। खैर हम लोग चलते हैं मॉडल पेपर पे। ठीक है, ये रहा आपका मॉडल पेपर। ठीक है, पूरा बढ़िया से देखो, फिजिक्स का ये मॉडल पेपर है। देखो यहाँ पे मैंने विषय कोड नहीं डाला है, लेकिन एग्जाम में यहाँ पे विषय कोड डालकर आया होगा। ठीक है, है ना। अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ मुद्रित पृष्ठों की संख्या कितना है, 12, मतलब कि 12 पेजों में यह छपा हुआ है। ठीक है, और देखो यहाँ पे कैसे 70 क्वेश्चन है। ठीक है, है ना, ठीक है, इसमें और यहाँ पे आपको कितने आ, ये यहाँ पे 100 होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे कितने हैं, 3 घंटे आपके अरे यार ये क्या हो रहा है, कहाँ जा रहा है? यहाँ पे देखो तीन घंटे आपको ये पूरा समय है, तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको यहाँ पे समय दिया गया है। तीन घंटे पंद्रह मिनट में यह पूरा आपको करना है। यहाँ पे जो पंद्रह मिनट दिया होता है ना, ये आपको पता है पेपर पढ़ने के लिए दिया होता है, पेपर पढ़ने के लिए दिया होता है पंद्रह मिनट। और देखो टोटल क्वेश्चन आपके पेपर में कितने हैं, देखो सत्तर आपके ऑब्जेक्टिव हैं, बीस आपके दो नंबर वाले सब्जेक्टिव हैं और छह आपके क्या है, पाँच नंबर वाले सब्जेक्टिव हैं। ये यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, है ना। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको, आपको पता ही ओएमआर सीट दिया जाता है, जिसमें से जो क्वेश्चन आप करते हो उसको रंगना पड़ता है। ये तो सबसे आसान काम है, ठीक है। ये सब आपका यहाँ पे गाइडलाइंस दिया हुआ है, ठीक है, है ना, ठीक है। और यहाँ पे सेशन ए आपका ऑब्जेक्टिव शुरू होता है। देखो ये पहला ऑब्जेक्टिव आप लोगों के सामने है, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश होता है, है ना। देखो ये दूसरा ऑब्जेक्टिव है आपका, ये तीसरा ऑब्जेक्टिव है, ये पूरा ऑब्जेक्टिव। अच्छा हाँ, ये पूरा पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूँगा। आपको काम क्या है, इसको सॉल्व करना है। आगे मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी सॉल्व करने का तरीका बताऊँगा। देखो पूरा कॉपी वॉपी लेकर आया हूं आप लोगों के लिए, है ना। तो आपको क्या करना है, उन सब्जेक्टिव क्वेश्चन को जैसे मैं सॉल्व करूँगा उसी तरीके से आपको लिखना है। क्योंकि नंबर कटते हैं बाबू, ऑब्जेक्टिव में अगर आपका सही रहेगा तो नंबर आपको पूरा मिल जाता है, लेकिन सब्जेक्टिव में नंबर कटते हैं। मैंने पिछले साल भी देखा है, बहुत पढ़ने वाले बच्चों का नंबर कटा था, है ना। ये देखो ये पूरे क्वेश्चन है आपके नौ मीटर से टू पूरा एकदम, देखो हर एक क्वेश्चन से, ठीक है। ये सभी ऐसी बात नहीं कि ये सब आपको नहीं पढ़ाया गया है, पूरी चीजें आपको पढ़ाई गई हैं और सिस्टमेटिक पढ़ाया गया है, आपको ये पता है। ऐप में जितनी भी क्लासेज हुई हैं, ऐप में या यूट्यूब पर पूरी क्लासेज आपको कराई गई हैं। और साथ में फिजिक्स की अलग से क्लासेज इस समय चल रही है आपकी previous year question, important question की शाम को साढ़े छह बजे चलती है क्लास, है ना, है ना, शाम को साढ़े छह बजे, ठीक है, फिजिक्स की क्लास चलती है, यूट्यूब पे चलती है क्लास, ठीक है, है ना। इसको आप सभी लोग जरूर लिया करो, क्योंकि पूरे क्वेश्चन यहीं से मिलने वाले हैं, इतना जान लो। अब देखो ये क्वेश्चन को एक साथ तो हम करा नहीं सकते, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके आपको पूरे चैप्टर के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं इंपॉर्टेंट, वो इसी टाइम पे कराया जाता है, शाम को साढ़े छह बजे फिजिक्स की क्लास। तो इस क्लास में जरूर आया करो। सर केमिस्ट्री की भी चलती है, बिल्कुल केमिस्ट्री की साढ़े सात बजे चलती है शाम को, ठीक है, यूट्यूब पे चलती है, Alpha Institute यूट्यूब चैनल का नाम पता ही है। और साढ़े आठ बजे जो है मैथ और बायो की चलती है, ठीक है, इसमें मैथ और बायो की क्लास चलती है। तो इस टाइम पे आके सभी लोग क्लास जरूर किया करो। दस क्वेश्चन हो गया, देखो यहाँ पे ग्यारह क्वेश्चन, बारह क्वेश्चन, तेरह क्वेश्चन, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, है ना, ये सब क्वेश्चंस हैं। इसका मैं पूरा पीडीएफ आपको ऐप पे दे दूँगा, ठीक है, दिख तो रहा होगा पीडीएफ आपको क्वेश्चन, है ना। देखो पूरा पीडीएफ मैं ऐप पे कर रहा हूं और टेलीग्राम में दे दूँगा, टेलीग्राम में दे दूँगा, टेलीग्राम में तुरंत अपलोड कर दूँगा मैं, टेलीग्राम में तुरंत मैं इसका पीडीएफ अपलोड कर दूँगा क्लास के तुरंत बाद। आप इसको तुरंत से तुरंत इसको जो है ना लगा लो, अच्छे से समझ लो और अच्छे से याद कर लेना। देखो नैंड गेट से क्वेश्चन पूछा गया, पूरे फिजिक्स से क्वेश्चन होता है इसमें, है ना। कुल मिला के कितने क्वेश्चन होंगे, सत्तर आपके ऑब्जेक्टिव होंगे, जिसमें से करने कितने होंगे, पैंतीस करने होंगे। सत्तर ऑब्जेक्टिव में से केवल पैंतीस करने होंगे, है ना। जो आपको देखो एक बात मैं बता देता हूं, डरना नहीं है। अगर आप मेरे से पढ़े हो तो मैं सभी ऑब्जेक्टिव को कराया हूं। और आपको मैं बता दूँ, यूट्यूब पर एक पाँच सौ ऑब्जेक्टिव का, पूरे किताब के पाँच सौ ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव है ना, का एक प्लेलिस्ट मिलेगा ना। एक, एक मतलब देखो यूट्यूब पे मैंने 500 ऑब्जेक्टिव का पूरा एक ही वीडियो में कराया है। एक वीडियो है, 500 ऑब्जेक्टिव है, 5 घंटे का वीडियो है, उसको अगर 5 बार आप देख लोगे तो कोई भी ऑब्जेक्टिव बोर्ड में पूछे जाने वाला इसके बाहर नहीं जाएगा। सर कहाँ पे यूट्यूब पे ये बता दो मुझे वीडियो। आपने यूट्यूब के प्लेलिस्ट में चले जाना, वहां पे 750 क्वेश्चन का एक प्लेलिस्ट है, उसी प्लेलिस्ट में है। अच्छा, उस प्लेलिस्ट में आपको 500 ऑब्जेक्टिव भी है और उसी प्लेलिस्ट में, उसी प्लेलिस्ट में, उसी प्लेलिस्ट में आप लोगों के लिए पूरे जो 5 नंबर वाला डेरिवेशन होता है वो भी है, उसी प्लेलिस्ट में आपके आंकिक प्रश्न भी है। हालांकि न्यूमेरिकल्स आपके बोर्ड में कम पूछे जाते हैं, लेकिन ये देखा गया है 2022 के बाद 23 में ना कि न्यूमेरिकल पूछे गए हैं, कम पूछे गए लेकिन हार्ड पूछे गए, इसलिए न्यूमेरिकल पे भी आपको फोकस करना पड़ेगा। नहीं करोगे तो थोड़ा सा आपका नंबर कटेगा बोर्ड में, तो ये सही नहीं रहेगा, ठीक है, है ना भैया। चलो आगे चलते हैं हम लोग, है ना मेरे भाई, आगे चलते हैं। इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौसठ, पैंसठ, छियासठ, है ना, सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर। ये सत्तर क्वेश्चन होने के बाद आपका यहाँ पे सेक्शन बी शुरू होगा। अच्छा, सेक्शन बी में कितने क्वेश्चन होंगे? 20 क्वेश्चन होते हैं। अतिचालक क्या है, विद्युत क्षेत्र की रेखाएं और उनके दो गुण लिखिए। हर एक क्वेश्चन कराए, आवेश का क्वांटीकरण, विद्युत क्षेत्र के लिए अध्यारोपण का सिद्धांत, बायोसेवर्ट का नियम, हर एक चीज आपको कराई गई है। अगर देखोगे तो यहाँ पे 18 और ये दो बीस, बीस क्वेश्चन है क्रांति कोण की परिभाषा। ये 20 क्वेश्चन आपके दो दो नंबर वाले प्रश्न है। ये सभी कितने नंबर के प्रश्न है? दो दो नंबर क्वेश्चन है। और इस 20 क्वेश्चन में से आपको कितने करने हैं? मात्र 10 करने हैं, मात्र 10 करने हैं। 20 क्वेश्चन में से आपको 10 करने हैं। अच्छा, 10 कैसे करने हैं? देखो आपको करना क्या है, कैसे कॉपी में लिखना है ये जान लो, क्योंकि ये जरूरी है आप लोगों के लिए। ओ एम आर भर लिए हो तो आपको जरूरी। देखो मान लो आपको क्या है, खंड कौन सा है, खंड ब है, तो यहां पे आपको बड़े हेडिंग में, मोटे हेडिंग में यहां पे लिखना है खंड ब, खंड ब, मोटे शब्दों में लिखना खंड ब, ठीक है। और इस खंड ब के नीचे क्या कर लेना, अंडरलाइन कर देना इस तरीके से, अच्छा लगता है करोगे तो, खंड ब, ठीक है, खंड ब। अब खंड ब लिख लिए ना, अब यहाँ पे क्या करना है, देखो यहाँ पे मान लो अगर आपको पहले क्वेश्चन का आंसर लिखना है तो क्या लिखोगे, पहला क्वेश्चन प्रश्नोत्तर नंबर 1, पहला क्वेश्चन क्या लिखोगे, प्रश्नोत्तर नंबर 1। पहला क्वेश्चन काले पेन से ही हेडिंग डालना, लेकिन यहाँ पे पतला पेन यूज करना। प्रश्नोत्तर, प्रश्नोत्तर नंबर क्या, प्रश्नोत्तर नंबर यहाँ पे क्या दिया है, 1, ठीक है, 1 दिया हुआ, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, 1, ठीक है। यहाँ पे क्या, अतिचालक। फिर यहाँ पे देखो जिस लाइन में लिखना उस लाइन को छोड़ के यहाँ पे हेडिंग डालना अतिचालक। अब इसी लाइन में मत लिख देना यहाँ पे, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा, अतिचालक, ठीक है। और जिस लाइन में आपने अतिचालक लिखा उस लाइन को छोड़ देना, उसके नीचे वाले लाइन से यहाँ से इसका अतिचालक का आंसर लिखने शुरू करना। इसी तरीके से सभी क्वेश्चन को करना है। खंड ब लिखने के बाद दो लाइन छोड़ देना, इससे क्या होगा, आपकी कॉपी भी भरेगी, देखने में अच्छा भी लगेगा। जिसका राइटिंग खराब होगा, जैसे मेरा राइटिंग खराब है तो, तो हम आप दूर दूर लिखोगे तो अपने आप पढ़ा जाएगा, तो अच्छा लगने लगेगा, ठीक है। ये काम आपको करना है, ठीक है, है ना। खैर आपको ये क्वेश्चन पेपर पूरा सॉल्व करना है, मैं टेलीग्राम में दूंगा, सॉल्व करके मुझे सेंड करना, ठीक है। यहाँ पे 20 क्वेश्चन आपके इसमें रहेंगे। 20 क्वेश्चन के बाद आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहेगा जो कि 6 क्वेश्चन होगा, जिसमें से आपको 3 ही क्वेश्चन करना होगा। उसमें 20 में से 10 करना था, इसमें 6 में से कितना करना है, 3 करना है। 3 कोई भी कर लेना, जिसमें देखो पीएन संधि डायोड आपसे पूछा है, प्रकाश विद्युत प्रभाव पूछा है, जेनर डायोड पूछा है, चुंबकीय क्षेत्र की छल्ला पर आघूर्ण का व्यंजक पूछा है यहाँ पे, और यहाँ पे क्या पूछा है आपका, चुंबकीय आघूर्ण के जो ये अपवर्तन का फार्मूला होता है उसको प्रूव करना है, गॉस का प्रमेय है और गॉस के प्रमेय किसी लंबे बेलनाकार चालक के लिए गॉस का प्रमेय पूछना है। ये पूरा आपके सामने मॉडल पेपर मेरा था। क्या करना है, इसको टेलीग्राम से जाके फटाफट डाउनलोड कर लेना। टेलीग्राम पे का जो लिंक है ना वो डिस्क्रिप्शन मैंने ऑलरेडी दे रखा है। टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने क्या दे रखा दे रखा है। आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम के लिंक को, टेलीग्राम चैनल को क्या करना है, ज्वाइन कर लेना है। वहां पे ये मिल जाएगा पीडीएफ, है ना, इसको डाउनलोड कर लेना और पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करना। सॉल्व करने से क्या होगा सर, सॉल्व करने से आपकी तैयारी अच्छी होगी, है ना, आपको पता चलेगा क्या गलती है। और हाँ, सॉल्व करने के बाद अभी तो बैक टू बैक क्लासेस है, साढ़े छह बजे क्लास है, फिर साढ़े सात बजे मैथ फिजिक्स, उसे सभी क्लासेस को करना, नौ दस बजे इसको सॉल्व करना, फिर मुझे रात को ही सेंड करना है या सुबह में सेंड कर देना, ठीक है। मैं आपकी कॉपी देखूंगा भाई कहाँ सेंड करोगे, उसी टेलीग्राम पे सेंड करना जिस टेलीग्राम से आप डाउनलोड करोगे। टेलीग्राम नंबर ले लो आप, अच्छा रहेगा। ये टेलीग्राम नंबर है, इस टेलीग्राम पे आप सेंड कर दो, ठीक है, है ना। और हाँ, आप लोगों को और बता दूं मैं, ठीक है, एक चीज और मुझे बताना था आप लोगों को, ठीक है, आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन तैयारी इस वरदान बैच में हो रही है। जिन जो बच्चे अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े, आप सभी लोग इस वरदान बैच को ज्वाइन कर लीजिए, आपका बहुत ही बढ़िया क्रैश कोर्स के जरिए तैयारी हो जाएगी। और जो बच्चे क्या है ना, ऐसे भी बहुत सारे बच्चे होंगे जो बच्चे सब कुछ पढ़ चुके हैं, बस उनको रिवीजन की जरूरत है, तो ये रिवीजन भी कराया जाएगा, क्योंकि इस बैच का नाम है revision cum crash course batch, ये वरदान बैच, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इतनी बड़ी टीम आपको इसमें पढ़ा रही है, इसमें आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके का पीडीएफ वगैरह, जैसे बुकलेट इस तरीके का दिया जा रहा है, देख लो, पूरा प्रिंटेड नोट्स दी जा रही, ताकि एग्जाम टाइम में आपको समय कम लगे, आराम से इसको प्रिंट निकाल कर ये पढ़ सको। प्रिंटेड नोट्स के साथ साथ में लाइव क्लासेस दी जा रही है, लाइव वन शॉट क्लासेस दी जा रही है। आपको देखो यहाँ पे बताया, इतनी टीचर्स आपको क्लासेस ले रहे हैं, और सभी विषय आपके बिहार बोर्ड का जो इंग्लिश है, हिंदी है, है ना, सब चीजें यहाँ पे आपको चल रही हैं। आप इसे ज्वाइन करके अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हो। स्टडी मटेरियल, ऑनलाइन टेस्ट, अच्छा हाँ, टेस्ट आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करने के लिए टेस्ट जरूरी है, तो यहाँ पे चैप्टर वाइज टेस्ट भी दिए जा रहे हैं इस बैच में।
सर बैच का फीस कितना है? देखो भैया बैच का फीस आप इस नंबर पे Call करो, नौ सौ तीस पाँच सौ सतहत्तर तेरह पचास, इस नंबर पे Call करो, आपको पूरी बता दी जाएगी। बहुत ज्यादा फीस नहीं है, चार सौ पाँच सौ होगा, तीन चार सौ होगा, और क्या होगा, ठीक है, है ना, यही फीस होगा ना, मुझे भी, ठीक है। आप Call करोगे आपको पूरी चीजें बता दी जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे अगर आपसे फीस नहीं हो पाएगा तब पर भी आपको सहयोग किया जाएगा, जितना हमसे डिस्काउंट होगा मैं करके आपको दूंगा, ठीक है, है ना। आप Alpha Institute प्रो ऐप को डाउनलोड करके खुद से भी देख सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया तैयारी के लिए आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा। कम से कम आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगा पूरे सभी सब्जेक्ट का इसमें, है ना। साथ में पिछले पांच साल का क्वेश्चन पेपर हो जाएगा, मॉडल पेपर, गेस पेपर, सभी विषय आपको आपको इसमें कंप्लीट करा दिया जाएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को जय मां सरस्वती। सभी लोग फटाफट जाओ और टेलीग्राम से इसको डाउनलोड करो और जाके लगा लो इस पेपर को। आगे मैं एक दो, दो तीन पेपर और दूंगा फिजिक्स का, इतना कर लिए तो कोई भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव हो चाहे सब्जेक्टिव, इसके बाहर नहीं जाने वाला। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, सभी को जय मां सरस्वती।